सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rohtash Nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं रिसर्च के अंदर APA, MLA, Chicago style के बारे में। इनमें से दोस्तों काफ़ी बार क्वेश्चन आ चुके हैं, तो ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों हमने N T A U G C NET दिसंबर 2019 एग्ज़ाम के लिए एक पेड व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है। इस ग्रुप में हम आपको दोस्तों सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी करवाएंगे। इस ग्रुप में आपको हर रोज़ दो वीडियो मिलेगी। सुबह की जो वीडियो होगी वो थ्योरेटिकल होगी और शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बताएंगे और उनका मॉक टेस्ट भी लेंगे। इस ग्रुप में आपको दोस्तों 10 यूनिट के पीडीएफ स्टडी नोट्स दिए जाएंगे। इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर यूनिट में मोस्ट इंपॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन की पीडीएफ दी जाएगी। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और अपनी स्टडी अच्छे से कीजिए। लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है।
दोस्तों सबसे पहले हम ये देखते हैं कि रेफरेंस होता क्या है, इसके बारे में हमें बेसिक जानकारी होनी चाहिए। देखिए जब भी हम पीएचडी वगैरह लिखते हैं तो उसके अंदर हमें ये देना होता है कि हमने जो वर्क किया है वो कहाँ कहाँ से लिया है, जो रेफरेंस जो लिया है वो कहाँ से लिया है। जैसे कि हम कोई अपनी बात सिद्ध करना चाहते हैं और उसी बात से रिलेटेड पहले किसी ने बात कह रखी है तो वो अपनी रिसर्च में हम इंक्लूड करते हैं, तो उसके बारे में जो ब्यौरा देते हैं उसे हम रेफरेंस कहते हैं। इससे क्या होता है दोस्तों, इससे काफ़ी तरह की बातें होती है। एक तो ये होता है कि जो हम रेफरेंस देते हैं उससे हमारी जो रिसर्च है वो रिलायबल हो जाती है, वो ऑथेंटिक हो जाती है। और दूसरा क्या है कि जो आगे आने वाले रिसर्चर है वो रिसर्च करेंगे तो उन्हें भी पता चल जाएगा कि जो रिसर्च हम कर रहे हैं उससे रिलेटेड और किसने रिसर्च कर रखी है। तो इस तरीके के रेफरेंस आपने कई बुक वगैरह में देखे होंगे, तो इन्हीं के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। और ये अलग-अलग तरह के होते हैं, जैसे A P style, M L A style, Chicago style, तो अलग-अलग तरह के होते हैं, तो उन्हीं के बारे में हम चर्चा करेंगे।
दोस्तों रिसर्च के अंदर पेपर फर्स्ट में मुख्य रूप से APA, MLA और शिकागो स्टाइल के बारे में पूछा जाता है। अब बात करते हैं सबसे पहले APA स्टाइल के बारे में क्या होता है। APA स्टाइल सबसे पहले उन्नीस सौ उनतीस के अंदर यूज़ किया गया था और ये मुख्य रूप से बिजनेस, क्रिमिनल और इकोनॉमिक्स, लॉ जैसे सब्जेक्ट हैं उनमें ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और अभी जो पेपर हुआ था जून 2019 का, उसके अंदर ये पूछा गया था कि APA की फुल फॉर्म क्या होती है। तो अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन इसकी फुल फॉर्म होती है। इन्होंने ये इन्वेंट किया था, इन्होंने ये बनाया था, तो ये हमें पता होना चाहिए इनकी फुल फॉर्म भी। और अब देखते हैं कि इसमें पहले कैसे क्वेश्चन आया और इसे समझने की कोशिश करते हैं कि APA स्टाइल आखिर होता क्या है। अब देखिए दोस्तों, ये हमने यहाँ पे हिंदी में दे रखा है और यहाँ पे आप इंग्लिश में भी देख सकते हैं। आप जो भी देखना चाहे वो देख सकते हैं, आपको पीडीएफ भी दे दी जाएंगी जो हमारे पेड मेंबर हैं। अब इसे समझने के लिए हम इंग्लिश का एग्जाम्पल ले लेते हैं ताकि इससे हमें अच्छे से समझ में आ जाए। अब ये देखिए, इन्होंने ये पूछा हुआ कि निम्नलिखित में से कौन सा APA स्टाइल है वो हमें फाइंड आउट करना है। अब देखिए एक चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि ये जो चार, चारों को चारों ऑप्शन है ये लगभग आपको देखने में सेम लगेंगे और हमें ये देखना है कि APA स्टाइल इनमें कौन सा है। तो इनमें आपको बहुत माइनर फ़र्क देखने को मिलेगा। अब देखिए सभी के अंदर Sharma V 2010 fundamental of computer science New Delhi Tata McGraw Hill ये दिया हुआ है, लेकिन इसके अंदर देखिए इसके अंदर ब्रैकेट नहीं है, इसके अंदर ब्रैकेट दिया हुआ है, इसके अंदर ब्रैकेट है, इसके अंदर ब्रैकेट है, लेकिन यहाँ पे एक बहुत छोटी चीज़ है जो आपको देखने की ज़रूरत है, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, रुकिए। अब देखिए ऑप्शन नंबर जो डी है, डी हमारा ऑप्शन नंबर है, इसके अंदर क्या है 2010 के बाद देखिए आप इस तरीके का ये डैश लगा हुआ है, ठीक है, और लेकिन इसमें देखिए इसके अंदर ये डॉट लगा हुआ है, ठीक है, तो ये एक माइनर बहुत छोटा सा फर्क इसमें देखने को हमें मिल रहा है और यहीं से हमारा क्वेश्चन बनता है। अब देखिए एक और चीज़ मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। अब ये देखिए ऑप्शन नंबर बी और सी के अंदर देखिए आप, ये भी आपको बिल्कुल सेम दिखने को मिलेंगे, लेकिन अब देखिए कंप्यूटर साइंस के बाद इन्होंने यहाँ पे डॉट लगाया और यहाँ पे कंप्यूटर साइंस के बाद में इस तरीके से इन्होंने डैश लगाया है, तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। अब बात करते हैं हम कि जो हमारा APA स्टाइल होता है उसका फॉर्मेट है वो किस तरीके से होता है,
क्या होता है, इसे किस तरीके से लिखा जाता है। अब देखिए APA स्टाइल का हमने फॉर्मेट यहाँ पे दिया हुआ है। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, जो भी लेखक का नाम होता है उसमें सबसे पहले लास्ट नेम आता है और फिर फर्स्ट नेम आता है। अब जैसे हम मान के चलते हैं कि विक्रम शर्मा है किसी का नाम, विक्रम शर्मा, शर्मा नाम है, ठीक है, उसके अंदर क्या होगा, विक्रम शर्मा में जो शर्मा नाम है वो सबसे पहले आएगा और उसके बाद में उसका फर्स्ट नेम आएगा, यानी कि विक्रम। अब देखिए विक्रम के अंदर भी जो पहला अक्षर है वी, वो ही हम लिखेंगे, पूरा विक्रम नहीं लिखेंगे, ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हैं ये। और उसके बाद क्या होता है दोस्तों, उसके बाद हम डॉट लगाएंगे इस तरीके से। ये चीज़ आप देख लो दोस्तों, डॉट लगाएंगे, ना कि इस तरीके से डैश नहीं लगाएंगे, डॉट लगाएंगे। डॉट, डॉट के बाद दोस्तों हम ईयर लिखेंगे, ब्रैकेट के अंदर हम ईयर लिखेंगे। ये देखिए ब्रैकेट के अंदर हम ईयर लिखेंगे, फिर दोबारा डॉट लगाएंगे, फिर बुक का टाइटल लिखेंगे, जो भी पब्लिकेशन हमारा है वो लिखेंगे, और फिर उसके बाद में पैलेस लिखेंगे कि कहाँ से ये छपा है, कहाँ से हुआ है। और फिर पब्लिकेशन का मतलब है कि किसने ये प्रकाशित किया है, किसने ये प्रिंट आउट किया है, वो हम यहाँ पे लिखेंगे। अब देखिए जैसे यहीं पे एक नीचे एग्जाम्पल दिया हुआ है कुमार आर, जैसे राजेश कुमार हो गया, तो राजेश कुमार में कुमार सबसे पहले आ गया, इसका लास्ट नेम पहले आ गया और राजेश का आर आ गया। फिर हमने ईयर लिख दी 2015 और डॉट लगा दिया, और फिर इफेक्ट ऑफ टीवी फिर डॉट लगा दिया। फिर कहाँ से पब्लिश हुआ ये, रोहतक से पब्लिश हुआ है, और किसने पब्लिश किया ये, अजंता पब्लिकेशन ने पब्लिश किया है। अब देखिए यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से समझ सकते हैं। और एक चीज़ आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, यहाँ इसके अंदर जो ये देखिए आपको यहाँ से लेके यहाँ तक सभी में डॉट नज़र आएंगे, और लेकिन यहाँ पे ये देखिए ये डबल डॉट इस तरीके से होगा, और यहाँ पे जो है यहाँ पे ये डैश होगा इस तरीके का। तो ये आपको छोटी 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 चीज़ें दोस्तों समझने की ज़रूरत है, ठीक है। और यहाँ पे आप इनमें भी देख सकते हैं कि इसका यही ऑप्शन क्यों आया है, यही आंसर क्यों आया है, ये आप अच्छे से देखना। अगर आपको समझ में ना आए तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, बहुत अच्छे से मैंने समझाने की कोशिश की है। और यहाँ पे मैंने हिंदी में भी दिया है, ठीक है।
अब देखिए दोस्तों, ये हमारा अगला क्वेश्चन आया था दिसंबर 2015 के अंदर क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है दोस्तों, इसके अंदर एक छो-, छोटा सा कन्फ्यूज़न दिया हुआ है, ये ugc net ने खुद कन्फ्यूज़न दिया हुआ है जो थोड़ा सही नहीं है। अब देखिए मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के सुनाता हूँ, उससे आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने APA स्टाइल के बारे में पूछा हुआ है, ये देखिए इंग्लिश के अंदर, which of the following are the basic rule of APA style of referencing format. इन्होंने कहा है कि APA स्टाइल लिखने का स्टाइल क्या है बेसिक, वो हमें बताना है। अब देखिए इन्होंने ये इसका आंसर ये है बी सी डी, पहले ही मैं बता देता हूँ इसका आंसर। बी में क्या है, inventor author's name, last name first. चलो ये अच्छी बात, अभी लास्ट नेम पहले आना चाहिए, ये बात हमने पहले भी पढ़ी है। अब देखिए दोस्तों अगला देखते हैं हम option number C, italicize title of longer work such as book and journal. इन्होंने कहा है कि बुक और जर्नल का जो नाम है वो हमें इटैलिक करके लिखना है। इटैलिक का मतलब समझते हो ना दोस्तों, इस तरीके से टेढ़ा करके लिखना है। अब यहाँ पे हमें प्रॉब्लम आती है दोस्तों। अब देखिए एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि इन्होंने सभी के अंदर बी ऑप्शन दिया हुआ है और इसका आंसर भी यही दिया हुआ है ugc net ने। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है, प्रॉब्लम समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो बुक का नेम है वो हमें इटैलिक करके लिखना होगा। चलो हम मान लेते हैं भाई इटैलिक करके लिखना है आपकी बात ठीक है। लेकिन अब जो हमने क्वेश्चन ऊपर ये पढ़ा, इसमें आप ये बता दीजिए कहीं भी इटैलिक है, कहीं भी नाम इटैलिक नहीं दिया हुआ। और आप चाहे रियल, रियल जो पेपर है वो देख लेना, अगर मैं यहाँ पे रियल पेपर दिखाता तो वो काफ़ी धुंधला होता, आपको अच्छे से ये समझ में नहीं आता, इसलिए मैंने टाइप किया है, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने कहीं भी इटैलिक नहीं दिया, लेकिन अगले ही क्वेश्चन में ये कह रहे हैं कि जो बुक का नेम होगा वो इटैलिक होगा। तो देखिए ugc net है वो खुद गलती कर रहा है, एक के अंदर इटैलिक करके दे रहा है और दूसरे के अंदर इटैलिक करके नहीं दे रहा। तो ये छोटी सी एक गलती है ugc net की जो स्टूडेंट को कंफ्यूज करता हुआ आ रहा है। तो हमें क्या करना है, अब हमारी बात आती है दोस्तों, हमारी यही बात आती है दोस्तों, अगर किसी ऑप्शन में इटैलिक दिया हुआ है, ठीक है, तो हमें वही ऑप्शन राइट करना है। अब जैसे मान के चलते हैं यही क्वेश्चन लेके चलते हैं, ऑप्शन नंबर ए ऐसे सिंपल दिया है और बी के अंदर ये जो fundamental of computer science italic करके दिया हुआ है तो हमें उसी पे टिक करना है, ठीक है।
और सारी चीज़ें वही रहेगी जो ये रहती है। अब देखिए तो दोस्तों छोटी सी ये चीज़ ध्यान में रखना, क्योंकि यूजीसी ने खुद हमें कंफ्यूज किया है। अगर वो इटैलिक दे तो इटैलिक वाले पे हमें क्लिक करना है, ठीक है। और जो फॉर्मेट है वो हमारा बिल्कुल सेम रहेगा कि लास्ट नेम पहले आएगा, फर्स्ट नेम बाद में आएगा, ईयर, बुक वगैरह वो सारी चीज़ बिल्कुल सही आएगी APA स्टाइल के अंदर। यहाँ पे हमने एग्जाम्पल भी दे रखा है, ये पढ़ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको कोई भी बात समझ में ना आए, हो सकता है कि कुछ कंफ्यूजन हो जाए आपके दिमाग में, तो आप हमसे कमेंट बॉक्स के ज़रिए पूछ सकते हैं, या फिर आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, उससे भी आप पूछ सकते हैं। अब हम आगे देखते हैं दोस्तों, आगे आता है हमारा MLA स्टाइल आता है। अब देखिए MLA स्टाइल के अंदर क्या आता है, इसे सबसे पहले कहते क्या है, इसकी फुल फॉर्म क्या है, मॉडर्न लैंग्वेज एसोसिएशन कहते हैं। इसकी फुल फॉर्म पूछी जा सकती है, तो ये आप याद रख लेना। इसको सबसे पहले अमेरिका में 1985 के अंदर यूज़ किया गया था और इसको ज़्यादातर ह्यूमैनिटीज़ एंड लिटरेचर जो सब्जेक्ट होते हैं उनके अंदर ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब देखते हैं इसके अंदर कैसे क्वेश्चन आए हैं। इनमें जून 2013 के अंदर क्वेश्चन आया था। अब यहाँ पे हमने हिंदी में दिया हुआ है और इंग्लिश में भी दिया हुआ है। अब इसे हम समझने के लिए इंग्लिश वाला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए दोस्तों, इसमें भी वही बात आ रही है कि ये चारों के चारों ऑप्शन आपको लगभग सेम देखने को मिलेंगे, लेकिन माइनर छोटा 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 इनके अंदर डिफरेंस है। अब देखिए यही आ गया। ऑप्शन नंबर सी की बात करें तो यहाँ पे देखिए इन्होंने इस तरीके से डैश लगा दिया और इसके अंदर नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे ऐसा डैश नहीं है, डी वाले में नहीं है, ठीक है। तो ये छोटे छोटे डिफरेंस है। अब ऑप्शन नंबर बी की हम बात करें तो इन्होंने यहाँ पे, यहाँ पे और इलेक्ट्रॉनिक्स में इस तरीके से ये डैश लगा दिए, तो ये छोटे छोटे डिफरेंस है। तो इन्हीं से हमें सीखना है कि MLA स्टाइल के अंदर क्या होता है, एक्चुअल में क्या होता है। अब देखिए MLA स्टाइल के अंदर क्या होता है। MLA स्टाइल के अंदर सबसे पहले लास्ट नेम आता है। इसके अंदर भी एपी स्टाइल की तरह लास्ट नेम पहले आएगा, फिर आएगा फर्स्ट नेम आएगा, फिर बुक नेम आएगा, फिर पैलेस आएगा, पब्लिकेशन आएगा और फिर ईयर आएगा। अब देखिए इसके अंदर एक चीज़ देखने वाली है कि जो ईयर है वो सबसे लास्ट में दिया हुआ है, सबसे लास्ट में आएगा ईयर, ठीक है। और एपी स्टाइल के अंदर क्या था दोस्तों, एपी स्टाइल के अंदर हमारा जो ईयर है वो फर्स्ट नेम के बाद आ रहा था और ब्रैकेट के अंदर आ रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या है कि ईयर है वो लास्ट में आएगा और ब्रैकेट के अंदर नहीं आएगा, ठीक है। ये मेन मेजर डिफरेंस है एपी और MLA स्टाइल के अंदर। और एक चीज़ और इसमें आप देख लीजिए कि जो इस तरीके से जो डैश है वो कैसे आएगा।
कहाँ पे आएगा वो हमें देखना है। अब देखिए इसके अंदर हम देखने की कोशिश करते हैं, ऑप्शन नंबर डी इन्होंने सही दिया है। तो इसके अनुसार क्या है कि सबसे पहले लास्ट नेम आएगा और फिर इस तरीके से डैश आएगा, कॉमा आएगा, या इसे जो भी कह ले, मुझे एक्चुअल पता नहीं है दोस्तों। और फिर आएगा फर्स्ट नेम आएगा, फिर डॉट आएगा, फर्स्ट नेम के बाद डॉट आएगा। ये देखिए ग्रीन मैंने दिया हुआ है, यहाँ से आप अच्छे से समझ सकते हैं। फिर बुक नेम आएगा, फिर डॉट आएगा, फिर पैलेस आएगा और फिर ये डबल डॉट इस तरीके से आएगा, फिर पब्लिकेशन आएगा और फिर ईयर आएगा। और अब ये देखिए ईयर, ईयर के अंदर इस तरीके का ये डैश है और फर्स्ट नेम के बाद हमारा इस तरीके का डैश है, यानी कि दो बार ये हमें यूज़ करना पड़ रहा है। अब इसका हम एग्जाम्पल लेके चलते हैं। अब देखिए जैसे राजेश कुमार, अब देखिए राजेश कुमार के अंदर हमारा कुमार पहले आ गया यानी कि लास्ट नेम, फिर आ गया राजेश। अब इसके अंदर जो आ, हमारा फर्स्ट नेम है वो पूरा लिखना है। APA स्टाइल की तरह ये नहीं है कि उसका फर्स्ट नेम का पहला अक्षर लिखना, वो नहीं है। और आगे क्या है, आगे जैसे डॉट आ गया, डॉट के बाद में इफेक्ट ऑफ टीवी यानी कि बुक का नेम आ गया, फिर रोहतक आ गया यानी कि जहाँ से वो पब्लिश हुआ है, और फिर अजंता पब्लिकेशन जिसने उसे पब्लिश किया है वो आ गया, और फिर ये दोबारा इस तरीके से डॉट आ गया, डैश आ गया, और फिर ये आ गया हमारा ईयर आ गई। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारा MLA स्टाइल होता है। यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से इसे समझ सकते हैं। बस आपको ये छोटी-छोटी चीज़ रखने, ध्यान रखने की ज़रूरत है कि डॉट कहाँ पे लगेगा, इस तरीके से जो डैश है वो कहाँ पे लगेगा, तो ये हमें देखने की ज़रूरत है। और आगे दोस्तों ये हमने दोबारा फिर ये इनका कंपैरिजन करके दिखा रखा है। ये एपी, ये हमारा APA स्टाइल है, ये MLA स्टाइल है। और जो एक और स्टाइल जो आता है वो और मैं बता देता हूँ दोस्तों आपको, वो है हमारा शिकागो स्टाइल या ट्रेवियन स्टाइल। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर भी लास्ट नेम पहले आएगा, फर्स्ट नेम बाद में आएगा, फिर जो बुक का नेम है वो इटैलिक आएगा, पैलेस आएगा, पब्लिकेशन आएगा, ईयर आएगा। ठीक है, तो ये थोड़ा सा इसके अंदर डिफरेंस है। और इसमें अभी तक वैसे तो क्वेश्चन नहीं आया है शिकागो स्टाइल में से, तो फिर भी आप करके देख लेना इनको, ये ज़्यादा वो डिफ़िकल्ट भी नहीं है। और इसके अलावा और भी हमारे स्टाइल है पब्लिकेशन के, काफ़ी तरह के स्टाइल है, अनगिनत स्टाइल है। और अगर आप देखना चाहो तो ये देख सकते हैं दोस्तों। इनमें से जो आप मेनली क्या है कि आप एक बार इनको पढ़ ज़रूर लेना, इनके जो फुल फॉर्म है वो पढ़ लेना, हो सके क्या पता इनमें से कोई क्वेश्चन पूछ ले। आपको पूरा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप मेनली इनकी फुल फॉर्म है वो पढ़ लेना। और डिटेल में आपको ये जो दो स्टाइल है हमारे, ये डिटेल में पढ़ने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनमें से करीब चार से पाँच बार क्वेश्चन आ चुके हैं।
और इवनिंग की जो वीडियो होगी दोस्तों उसके अंदर हम यही जो रिपीटेड क्वेश्चन है A P M L A style के अंदर जो आए हैं आज तक वही करवाएंगे मॉक टेस्ट के अंदर। तो आज आप इस टॉपिक को बहुत अच्छे से करना और शाम को देखते हैं आप में कितनी इम्प्रूवमेंट हुई है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। हमारा एम है कि कम से कम 50 लाइक ज़रूर मिले, क्योंकि हमने दोस्तों काफ़ी मेहनत से ये वीडियो बनाई है। तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज़ को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.